अगर वर्ण संकरता का दोष लग जाता है तो फिर आपके द्वारा किया गया कोई भी धार्मिक कृत्य आपको कभी पुण्य का फल नहीं देता और कभी भी आपके पितर तृप्त नहीं होते, वो अतृप्त हो जाते हैं। और कभी भी आपके द्वारा किया गया कोई भी उनके निमित्त तर्पण, मार्जन आदि दान पुण्य कोई कभी भी आपको फल नहीं देता। सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूं इनका नाम पूजा है और ये शिमला हिमाचल प्रदेश से हैं। इन्होंने पूछा है सवाल कि दरअसल इन्होंने एक बात बताई है कि मैंने premvivah किया है और हमारा काम मेरा business जो है वो हम लोग 23 साल से सड़क पर business कर रहे हैं और क्या हमारी अपनी दुकान होगी, और मैंने premvivah किया है और गुरुजी मेरा business भी जो घर से केक बनाने का था वो अब बहुत कम हो गया है। मुझे मेरे बेटे और मेरे पति का सहारा हमेशा रहेगा क्या? जन्मस्थान छोड़ना चाहिए या फिर? देखिए, एक चीज़ सबसे पहले कि जब आप premvivah करते हैं तो सिर्फ vivah ही नहीं करते, वस्तुतः आप बहुत सारी चीज़ें छोड़ चुके होते हैं और बहुत सारी नई चीज़ें अडॉप्ट करते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। अब आपने premvivah में कितनी चीज़ें छोड़ी हैं और क्या क्या पकड़ा है, ये सबसे जो है वो बहुत जिम्मेदारी वाली बात है। जैसे अगर वर्ण बदल जाए, ब्राह्मण वर्ण से क्षत्रिय हो जाए, क्षत्रिय से वैश्य हो जाए, तो निश्चित रूप से हमारे भारत में, हमारे संविधान में अब इसको जो है वो इसकी लीपापोती कर दी गई है, पर जो रूट है वो तो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट उस पर पड़ता ही है। तो वो समस्या जो आती है वो कोई आवश्यक नहीं है कि आपके पास जो है वो अलग तरीके से आए, पर वो कई तरीके से आपको प्रभावित कर सकती है। जैसे आर्थिक पक्ष से आपको परेशान कर सकती है, सामाजिक रूप से तो परेशानी चलो ये बाहर की बात है, आर्थिक रूप से आप हमेशा ही मशक्कत में कई बार रहते हैं, कई बार आपको काम करना पड़ता है और कई बार आपको जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, खुद को प्रूफ करना पड़ता है। lagnmechandrama इस वजह से व्यक्ति भावुक है तो वो छोड़ नहीं पाता है। और सप्तम स्थान के अधिपति गुरु छठवें, आठवें, 12वें और मंगल जैसे पापग्रह के संपर्क में और साथ ही साथ राहु से केंद्र में। पंचम भाव के अधिपति शनि सूर्य और बुध के साथ और पापकर्तरी में, पंचमेश पापकर्तरी में हो गए। और शुक्र जो है वो प्रेम के कारक होते हैं, उस पर राहु का प्रभाव था तो व्यक्ति को प्रेमी बना देता है और बलवान थे इस वजह से व्यक्ति प्रेम में बल होता है व्यक्ति के प्रेम में। तो यहां से चंद्रमा कन्या राशि के जो व्यक्ति आसानी से किसी के फेवर में चला जाता है। और वो चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का अधिपति बुध स्वग्रही, मतलब चंद्रमा के पास बल है, पर ये कंफ्यूजन वाले स्टेट में है दोनों। चंद्रमा और बुध जब केंद्र में होते हैं तो व्यक्ति को निर्णय लेने में दिक्कत होती है और कई बार उसके निर्णय प्रायः बाद में गलत सिद्ध होते हैं या फिर थोड़ी बहुत मेहनत बढ़ जाती है। मंगल नीच के थे, इस वजह से आपको अपने निर्णय पे विचार करना चाहिए था। मैंने ये बात कई बार कार्यक्रम में कही है, मंगल अस्त वाले कार्यक्रम में जाकर के देखिए, अभी थोड़ी दिन पहले ही मैंने कार्यक्रम बनाया था कि जन्म कुंडली में अगर मंगल अस्त होते हों तो आपको सबसे पहले अपने निर्णय पे भरोसा करने से पहले दो बार विचार करना चाहिए। कहने वाले लोग क्या कहेंगे, अरे पंडित जी मंगल अस्त है पर चंद्रमा केंद्र में है तो ये चंद्रमा मंगल का nichbhang करता है। पर भगवान ये आप दूसरे नंबर पे देख रहे हैं, पहले नंबर पे क्या देखा है कि मंगल नीच का है और चंद्रमा अकेले लग्न में बैठेंगे तो व्यक्ति को पति पत्नी का प्रेमी बना देंगे, बुध केंद्र में रहेंगे तो व्यक्ति निर्णय लेने में गड़बड़ी करेगा। गुरु जो है वो छठवें भाव में बैठे, सूर्य जो है वो व्यक्ति को carrier ओरिएंटेड बना देते हैं और साथ ही साथ शुक्र राहु और केतु के संपर्क में तो व्यक्ति प्रेम को तवज्जो ज्यादा देता है, उसके लिए प्रेम से अतिरिक्त और प्रेम के अतिरिक्त कुछ होता ही नहीं है। तो ये चीजें ऐसा आपने क्यों किया मैंने ये बताया। पंचमेश शनि मंगल और केतु के पापक प्रभाव में, और उसके बाद आप जब देखेंगे तो शनि इनकी कुंडली में अस्त भी है, पंचमेश अस्त के, इस वजह से credit नहीं मिलता या फिर थोड़ी मेहनत करने के बाद, थोड़ी बहुत नहीं ज्यादा मेहनत करने के बाद व्यक्ति का फलादेश जो है वो उसके संपर्क में आता है और लाभ देता है। सूर्य अकेले तो किसी की सुने नहीं, अपना निर्णय सुना करके चल दिया। यहां चंद्रमा शनि के साथ राहु के साथ, यहाँ पे खट्टे मीठे संबंध बनेंगे। आर्थिक पक्ष कभी कभी मजबूत और कमजोर दिखाई देता रहता है क्योंकि vidhdosh है। यहाँ बहुत अच्छी बात है, संबंध क्यों निभ गया, नहीं तो टूट जाता, क्योंकि शनि यहाँ बैठे थे, एक पापक ग्रह यहाँ बैठा पर स्वग्रही बैठा था, इस वजह से उसमें मजबूती मिली। दूसरा कारण, यहाँ उच्च के शुक्र इस भाव को बलवान बना रहे थे। अगर यहीं पे कोई और पापक ग्रह बैठ जाता तो और भी ज्यादा जो छोटी मोटी समस्या है वो नहीं बनती। और मैं समझता हूं कि आपके सामने वाले जो आपके पति है वो थोड़े लुंज पुंज आलसी भी हैं, जो कर्म क्षेत्र में बहुत अच्छे तरीके से एक्टिव नहीं हो पाते हैं कई बार। यहाँ पे सप्तम भाव के अधिपति जो चंद्रमा है वो आपको खुद का व्यापार करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, आपके पति को भी। और यहाँ पे मंगल जो चतुर्थ भाव में बैठे हैं ये आपको कभी भी शांत नहीं रहने देते, चाहे कितना भी धन कमा लेंगे वो संतोष के भाव में कमजोरी होती है। व्यापार आपका यही रहे, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, व्यापार ही करेंगे। सप्तम के बाद दशम स्थान के अधिपति शुक्र जन्म कुंडली में, यहां भी आपके पति को खुद का रोजगार ही करना होगा। जब naukri किसी के करने लगेंगे तो उनको एक रुपया भी नहीं मिलेगा, खुद का रोजगार सबसे ज्यादा आवश्यक होगा। यहाँ पे स्थिति ठीक है, गुरु शुक्र की राशि में बैठे हैं, ये थोड़ा कमजोर है, इस वजह से कई बार व्यक्ति को संतान वगैरह से थोड़ी बहुत समस्या होती है या संतति दूर जाती है, या कई बार हमें अपने संतति के संस्कारों पे बहुत ज्यादा ध्यान लगाने की आवश्यकता होती है, क्योंकि आपने पता नहीं, अब आपने ये लिखा नहीं कि आपने किससे विवाह किया है, वर्ण क्या है, क्योंकि दोष तो होगा ना। आपके पितर कभी भी आपके द्वारा किया गया कोई भी धार्मिक कृत्य पितर लेते नहीं हैं और उसका फल नहीं मिलता। हाँ, ये बात शास्त्र की बात है। अगर आप वर्ण संकरता के दोष से अपने आप को लिप्त करके विवाह करते हैं, जो हमारे समाज में दो चीजों को बचाने की आवश्यकता है। प्रायः आप जब देखेंगे जो बड़े बड़े विधिवेता हैं, जो ज्ञान के बड़े पारंगत हैं, आचार्य, हमारे ऋषि महर्षि, हमारे सदग्रंथों में जो बात लिखी है उसमें दो चीजों को बचाने की बात कही गई है। एक बेटी और दूसरी रोटी। रोटी और बेटी बचाने की बारी है। हमारे समाज को इसको बहुत ज्यादा गंभीरता से इस पे विचार करने की आवश्यकता है। रोटी मतलब जो आप अन्न ग्रहण कर रहे हैं उसका सोर्स क्या है, और ये नहीं कि कुछ भी खा लिया, मतलब मांस भक्षण, आपका भोजन कितना शुद्ध और स्पष्ट है। और बेटी बचाने का मतलब है कि आपने अपने बेटी का जो दान किया है, जो कन्यादान किया है, वो किसे कर रहे हैं, या आपकी बेटी ने जिसका वर्ण किया है वो कौन है। क्योंकि अगर ऐसा हो जाए कि आपके पास और आपके जो है वो संस्कारों में अगर वर्ण संकरता का दोष लग जाता है तो फिर आपके द्वारा किया गया कोई भी धार्मिक कृत्य आपको कभी पुण्य का फल नहीं देता, और कभी भी आपके पितर तृप्त नहीं होते, वो अतृप्त हो जाते हैं। और कभी भी आपके द्वारा किया गया कोई भी उनके निमित्त तर्पण, मार्जन आदि दान पुण्य कोई कभी भी आपको फल नहीं देता। तो ये बड़ा सबसे बड़ा, और उसके अतिरिक्त आपको हमेशा ही आर्थिक परेशानियों से जूझना पड़ता है, कई तरीके के मानसिक और बाधाओं से भी दो चार होना पड़ता है। पर ये बहुत बड़ी बात होती है, इसे समझना चाहिए। तो ये तो आपने चलो गलती कर ली, पर अब वर्ण के बारे में आपने बताया नहीं है। ये चंद्रमा और शुक्र ठीक है, सप्तम भाव के अधिपति के बाद दशम भाव के अधिपति शनि यहां उच्च के हैं। विपरीत परिस्थितियों के साथ व्यक्ति का कारोबार अड़का आगे बढ़ता रहेगा। गुरु तुला के हैं, व्यापार करना होगा। और अब एक बात बताता हूं, किस चीज से आपने जो व्यापार किया है वो आपकी कुंडली का सबसे कमजोर ग्रह है, और दशा किसकी चल रही है? गुरु की। तो गुरु का काम तो किया है आपने, पर वस्तुतः आपकी कुंडली में वो सबसे खराब है। सबसे खराब अगर कोई ग्रह है तो वो गुरु ही है। इस वजह से इसकी दशा में ये काम सूट नहीं कर रहा। आपने कई बार लोगों को ये कहते सुना होगा कि इस समय तक तो मेरा कारोबार बहुत अच्छा चला था, पर उसके बाद लगातार मैं डाउन में जा रहा हूं, लगातार नीचे जा रहा हूं, क्योंकि शनि की दशा आपके लिए सपोर्टिव थी, क्योंकि यहां वो व्यापार भाव के अधिपति या व्यापार के कारक शनि जो है वो बुध के साथ बैठे थे। बुध व्यापार का कारक होता है, सूर्य दिग्बली होते हैं, शनि अस्त थे, पर मेहनत आपसे करवाया, जितना आपने पराक्रम करा उतना आपको परिणाम देते गए। इस कुंडली के लिए वो पंचमेश होकर के योग कारक स्थिति भी बनाते हैं, और थोड़ी बहुत प्रतियोगिता जो उनको मिलती रही वो गुरु के दृष्टि के कारण थोड़ी बहुत ठीक होती रही, क्योंकि पंचम भाव परिणाम का होता है। तो परिणाम वाले पे गुरु की दृष्टि हो गई, गुरु की दृष्टि शनि पे है ना, और शनि की ही राशि में गुरु बैठे, तो इस वजह से यहां पे गुरु का बल शनि को मिलता रहा। लेकिन गुरु के पास किसी भी शुभ ग्रह का कोई बल नहीं है, क्योंकि आप देखिए तो मंगल की दृष्टि है जो कौन है इस कुंडली का अष्टमेश। अब इस दशा काल में ध्यान से समझिए, आपका कारण बता रहा हूं कि आप क्यों समस्या से ग्रसित है, क्योंकि इस दशा काल में अष्टम भाव के अधिपति दारिद्र्य दोष लगा करके और मेहनत करवा करके आपको इस पे देख रहे हैं। मंगल की सातवीं दृष्टि तो पड़ गई, लेकिन आठवीं दृष्टि जो पड़ रही है वो शत्रु के घर पे पड़ रही है, सम राशि पे पड़ रही है, और ये आपके सप्तमेश पे पड़ रही है जो कि व्यापार भाव होता है। अष्टम भाव के अधिपति जहां बैठेंगे उसको भी नुकसान तो कर ही रहे हैं, जहां देख रहे हैं उसको भी नुकसान करेंगे, यहां भी, यहां भी और यहां भी। अष्टमेश जहां जहां देखेगा वहां वहां परेशानी करेगा। तो अष्टम भाव के अधिपति एकादशवें भाव में बैठेंगे तो सबसे पहले आपके लाभ को मारेंगे, क्योंकि वो तो नीच के हैं, और दूसरा वो एकादशवें भाव, ये सूत्र ही है, एकादशवें भाव में अगर आठवें भाव का अधिपति बैठेगा तो कम पैसों पे नौकरी करवाएगा, और वो जहां जहां देखेगा तो गुरु किससे प्रभावित हो रहे हैं, उसको किसकी दृष्टि मिल रही है, अष्टमेश की, तो झेल रही है। इस वजह से केक का जो संबंध होता है वो सीधा जो है वो गुरु से होता है, खाने पीने की सामग्री, और वो आपकी कुंडली में वही दशा चल रही है। और आपकी कुंडली में षडबल में सबसे खराब अगर कोई ग्रह है तो वो है गुरु। या तो व्यापार बदलिए, विचार करिए आप और कौन सा काम कर सकते हैं, और दूसरा अपने पितरों के निमित्त प्रत्येक अमावस्या को दान शुरू करिए, कुछ भी, अनाज हो, फल हो, फूल हो, वस्त्र हो, दक्षिणा हो, कुछ भी हो, नहीं तो ये गरीबी को प्राप्त होने का योग आ जाएगा। दूसरे नंबर पे अभी आने वाले हैं वापस फिर से शनि 2028 में, थोड़े दिन का वक्त है। गुरु की दशा में अगर आप और भी कुछ करना चाहें तो आप इस पे विचार करिए कि कौन सा व्यापार आप बदल सकते हैं, क्योंकि बदलना तो पड़ेगा, अगले 7 वर्ष आप ऐसे नहीं काट सकते। दूसरे नंबर पे गुरु जो हैं वो यहाँ शुक्र की राशि में अकेले और यहाँ व्यापार भी कराते दिख रहे हैं। करना तो व्यापार ही है पर गुरु का नहीं। आपकी कुंडली में अभी की स्थिति के हिसाब से मैं एक बात बता दूं तो बुध जो है वो जिस स्थिति में बैठे हैं, आप फ्लैक्स प्रिंटिंग का काम कर सकते हैं। जमीन से निकाल करके कोई चीज जो बनाई जाए, पेट्रोल, डीजल, किरोसिन, मोबाइल आदि, पेट्रोलियम सेक्टर आदि आदि, या फिर गैस इंडस्ट्री, गैस एजेंसी वगैरह, इस चीज से, या फिर कोयले का कारोबार भी उठा सकते हैं। उसके साथ साथ आप जो है वो फोटो स्टेट, फोटो कॉपी, इस तरीके फ्लैक्स प्रिंटिंग जो डिजिटली जो प्रिंट किया जाता है, बड़े बड़े होर्डिंग बैनर वगैरह। उसके बाद स्याही का काम, जिससे हाथ थोड़ा गंदा हो जाए वो वाला काम, और इसके बाद कंप्यूटर के छोटे छोटे कंपोनेंट जो बनते हैं वो बहुत सारे, राहु से संबंधित आप कोई भी काम कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपकी कुंडली में मैं जो स्थिति देख रहा हूं उसमें आप सजावटी सामान भी ले सकते हैं, जैसे कपड़े, कुछ छोटी छोटी कारीगरी और इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में जो कॉस्मेटिक चीजें होती हैं वो भी आप कर सकते हैं। मतलब जैसे मैं बता दूं तो फलों का कारोबार भी आपकी कुंडली में अच्छा रहेगा। सबसे बढ़िया फल का कारोबार अच्छा रहेगा, फल का कारोबार, और उसके साथ साथ आप मसालों का कारोबार, ये भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ आप मिठाई तो नहीं कहूंगा क्योंकि गुरु हैं थोड़े कमजोर, लेकिन एक बात है कि आप कपड़ों से संबंधित भी कारोबार में जा सकते हैं, क्योंकि शुक्र भी यहाँ उच्च के हैं और यहाँ पे भी शुक्र उच्च के हो रहे हैं और जन्म कुंडली में लग्नेश भी हैं, षडबल में वो बलवान भी हैं और उनके पास बल भी है राहु का। राहु के प्रभाव में आकर के शुक्र जो है वो बलवान हो जाते हैं, पर कैरेक्टर को थोड़ा सा नुकसान में लेके जाते हैं। मतलब वो व्यक्ति थोड़ा होता है जैसे वो किसी के चक्कर में या किसी के प्रेम में पड़ जाता है और अपना नुकसान करता है। तो ऐसी स्थिति आपकी कुंडली में बन रही है। अब मैं आपको दो तीन चीजें और बता देता हूं। जैसे चंद्रमा जो है वो आपकी कुंडली में वो ठीक बैठे हैं, क्योंकि जिस नक्षत्र में बैठे हैं उसका अधिपति सूर्य केंद्र में ही बैठ रहा है दिग्बली होकर के। शनि दशम स्थान में खराब नहीं होते, बहुत अच्छे हैं। वो मेहनत आपसे, जैसे अभी आप राहु की दशा से बीते हैं, राहु की दशा आपकी कुंडली के लिए जो जिस स्थिति में राहु बैठे हैं आपकी कुंडली में वृश्चिक राशि के नीच के 25 डिग्री पे कमजोर, इस वजह से वहां पे आपने मशक्कत झेली। अभी शनि आ रहे हैं, तो गुरु से पहले राहु आए, आपने राहु को झेला और गुरु के बाद शनि आएंगे, जो शनि आपकी कुंडली के लिए अच्छे हैं, अच्छे बैठे भी हैं और अस्त होने के बावजूद भी मैं समझता हूं कि उनके पास बल रहेगा, क्योंकि वो कम से कम निकट बैठे होते हैं तो सूर्य के साथ शनि के बैठने से शनि का बल बढ़ जाता है। कम से कम तो वो कुछ आपको नहीं तो राहु गुरु से तो अच्छे ही परिणाम देंगे। राहु में भी आपने धन कमाया है, ऐसा नहीं है, राहु ने भी आपको दिया होगा। कारण क्योंकि उस पर शुक्र की दृष्टि थी और गुरु से वो केंद्र में थे, और मैं समझता हूं कि उस पर एक शुभ ग्रह की दृष्टि तो है, एक शुभ ग्रह की दृष्टि भी अगर पड़ जाए तो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि यहाँ पे भी राहु जो है वो चंद्रमा के साथ ही बैठे हैं और अपने मित्र के साथ बैठे हैं, शनि के साथ। यहाँ पे भी जो राहु बैठे हैं वो अगर आप देखेंगे तो राहु शुक्र के साथ ही बैठे हैं। मीन राशि के राहु खराब नहीं होते, कर्म के क्षेत्र में उन्होंने अपना काम किया है। पर अभी और भी चीजें राहु के बारे में बता दूं तो आपकी कुंडली में दरअसल जिस स्थिति में मैं उनको बाकी के अन्य चार्ट में देख रहा हूं उसमें उन्होंने 25% का परिणाम दिया है। 25% भी दिया है तो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। लेकिन समस्या गुरु की दशा में हो रही है और आपको गुरु को झेलना पड़ रहा है, लेकिन शनि वापस फिर से देंगे तो थोड़ी सी स्थिति जो है वो इसको संभालना होगा। और मैं समझता हूं कि शनि आपकी कुंडली में गुरु से तो बहुत ज्यादा अच्छे परिणाम करेंगे, बहुत ज्यादा अच्छे परिणाम करेंगे और आपका काम आगे बढ़ाएंगे। तो अभी कुछ ऐसा काम करिए जो राहु और शनि से संबंधित हो, या फिर शुक्र और राहु से संबंधित हो, या फिर डायरेक्टली अगर मैं कह दूं तो आपकी कुंडली के हिसाब से जो सूर्य से संबंधित हो। जैसे सूर्य से संबंधित आप व्यापार में मसालों का कारोबार होता है, अनाज का कारोबार होता है। कुछ हद तक गुरु और सूर्य का जो कारोबार होता है वो चिपका हुआ होता है, तो बहुत ही अंतर के साथ स्पष्टतया आपको विचार करके उतरना होगा, क्योंकि व्यापार का काम बड़ा आसान नहीं होता है, इसके लिए मंथन की आवश्यकता होती है, क्योंकि आप पैसे लगाएंगे तो उस पर मैं यहां से अगर कुछ बोल दूं, हो सकता है कि आपके हिसाब से वो अनुकूल प्रतिकूल ना हो। इस वजह से उस पर मैं यहीं पे ठप्पा लगाऊंगा कि आपको पहले इस बात पे विचार करना है कि आपके वहां के हिसाब से कौन सा व्यापार ठीक रहेगा। दूसरा, इस कुंडली के हिसाब से आपको उत्तर दिशा की तरफ, तो आप हैं ही हिमाचल, अब कहां उत्तर जाएंगे, तंजानिया तो जाएंगे नहीं, तो उत्तर दिशा ठीक है, आप देश के उत्तरी छोर पे हैं और बहुत अच्छी बात है, वहां से कहीं भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है और आप जन्म स्थान के निकट ही रहें तो ज्यादा बढ़िया होगा। धन कमाने के लिए आप उत्तर में और भी थोड़े से दक्षिण बढ़ें, उत्तर के ही दक्षिण में, मतलब उत्तर के दक्षिण में आप अपने जहां पे शिमला में ही, शिमला का दक्षिण कोना चुनिए और अपने दुकान का नाम वह अक्षर से रखिए, वृषभ राशि से, वृषभ राशि से रखिए या फिर मकर राशि से भी रख सकते हैं। वैसे अभी मकर राशि पे तो नहीं कहूंगा, ढैया साढ़े साती का प्रभाव है, इस वजह से वृषभ राशि ठीक है। दूसरे नंबर पे आपकी राशि जो बनी है वो राशि बनी है आपकी कुंडली में कन्या राशि, और कन्या राशि के ऊपर से अभी कोई भी ऐसा बुरा वक्त नहीं चल रहा है, लेकिन आपको अपने व्यापार का नाम बदलना चाहिए। अंक आपके लिए 4 अच्छा रहेगा, नक्षत्र पुष्य और पुनर्वसु और आर्द्रा ठीक रहने वाले हैं, मृगशिरा और मृगशिरा के बाद आपकी कुंडली में एक और भी नक्षत्र जो बहुत अच्छा रहे वो हो सकता है कृतिका और अनुराधा, ये दो नक्षत्र आपके लिए बड़े अच्छे, 2-3 और भी अच्छे रहेंगे। इसके साथ साथ आपकी कुंडली में धनिष्ठा तो ठीक नहीं कहूंगा, आश्लेषा भी ठीक नहीं है, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तरा भाद्रपद और उत्तराषाढ़ा ये ठीक रहेंगे, पर उसमें से उत्तरा फाल्गुनी से बचिएगा। उत्तरा फाल्गुनी में कोई भी दान वगैरह और कोई भी शुभ कर्म करने से थोड़ा बचना चाहिए। दिन आपके लिए बुधवार और शनिवार का अच्छा रहेगा। ये इतनी सारी चीजें। दशाओं में सूर्य, शुक्र, मंगल, बुध, चंद्रमा ये ठीक हैं, पर कमजोर गुरु जा रहे हैं, जिसका प्रभाव आप देख रहे हैं कि ये कैसे कमजोर। गुरु अगर कमजोर जा रहे हैं तो एकादशी का व्रत उठाइए, जितना ज्यादा हो सके मंदिर धोने का काम करिए, मंदिर धोने का काम करिए, आसपास किसी मंदिर का दर्शन करिए। सूर्य को अर्घ, एकादशी के दिन बिल्कुल भोजन शुद्ध और शाकाहारी, और अगर हो सके तो जल पी करके या दूध पी करके या फल खा करके रहिए। द्वादशी के दिन दान करिए, पुण्य पारण अच्छे तरीके से करिए पूरे वैष्णव धर्म के आधार पर। मंदिर का दर्शन, सूर्य को अर्घ, आदित्य आदि तो कुछ नहीं कहूंगा, ऐसा कुछ है आपकी कुंडली में नहीं। विष्णु सहस्त्रनाम बन सकता है, पूर्णिमा का व्रत आपकी कुंडली में बन सकता है। चंद्रमा कहीं से भी कमजोर नहीं है, अगर गुरु वगैरह देख लेते तो थोड़े मजबूत हो जाते। मंगल कमजोर है, इस वजह से आपको मेहनत ज्यादा करनी पड़ रही है या करनी पड़ती है। अभी मेहनत बढ़ेगी 2024 के दिसंबर के बाद और टफ टाइम थोड़ा आएगा, और सबसे ज्यादा टफ टाइम 24 के बाद 25, 26, 27, 28, इसको काटना मुश्किल होगा। तो इसके लिए आप कितने तैयार करते हैं खुद को, इस पर विचार करिए।
संतान वगैरह का सुख आपकी कुंडली में है, उसको लेकर के परेशान मत होइए। मंगल देख रहे हैं और उससे पंचम भाव में शुक्र की भी स्तुति बनी है, वो खराब नहीं है। और मैं समझता हूं कि पंचमेश पे गुरु की दृष्टि है तो संतति बुद्धिमान और ठीक होगी। उसके संस्कार आप खराब मत होने देना, आपने जो किए हैं। और मुझे ये जरूर बताइएगा कि आपने विवाह किससे किया है। अब क्या बताऊं, दाम्पत्य ठीक है, दाम्पत्य को लेकर के परेशानी नहीं है। 3 केंद्र खाली थे, इस वजह से आपने ऐसा काम किया। ये भी केंद्र खाली था, यहाँ पंचम में गुरु अकेले अच्छे नहीं होते, इस वजह से आपका जो क्षेत्र है वो टोटल जो है वो पूरा जो है वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल टाइप का है, क्योंकि कन्या राशि के लोग ढुलमुल होते हैं, तुरंत छोड़ना तुरंत पकड़ना इन्हें बड़ा अच्छा लगता है। तो चलो इस पर तो कुछ भी नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ आपने गड़बड़ी की है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। जो हो गया सो हो गया, अब आगे की सुधि ले। आप पीछे जो बीत गया उसको भुला करके आगे अपना कर्म कितना आप शुद्ध और परिपक्व मजबूत बनाना चाहते हैं इस पे फोकस करिए, और निश्चित रूप से ये कुंडली 2028 के बाद और भी ज्यादा अच्छी हो जाएगी। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।